Hello everyone, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? आज मैं आपके लिए कुछ ऐसे यूनिक से टिप्स एंड ट्रिक्स लेके आई हूँ जिसे देखने के बाद आपके घर और किचन के कामों को आसान करेंगे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर ले और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइए कि आप दुनिया के कौन से कोने से इस वीडियो को देख रहे हो। यहाँ मेरा पहला टिप्स होगा नींबू को लेकर। नींबू को देखिए हम यूज़ करते हैं नींबू पानी बनाने में, पीने में, लेकिन क्या होता है कि कभी कभार ऐसा होता है कि हम नींबू को कट करते हैं और आधा नींबू यूज़ कर लेते हैं लेकिन आधा इसको छोड़ देते हैं। फिर एक दो दिन बाद में ये ख़राब हो जाता है और ख़राब पड़े हुए नींबू को हम क्या करते हैं, फेंक देते हैं। लेकिन हम इनको अलग अलग तरीक़ों से यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मैं आपको एक यहाँ पे बहुत ही बढ़िया तरीका बताने वाली हूँ। इसको आप इस तरह से यूज़ कर सकते हो, चाहे आपके पास सूख गए हो नींबू या फिर ख़राब हो रखे हैं तो उसका भी यहाँ पे आप यूज़ कर सकते हो। यहाँ मैंने देखिए एक कटोरी में लिया है मिट्टी और छिलके को रख दिया है उल्टा। अब देखिए जितने भी पास आपके छिलके हैं वो आप इस तरह से यूज़ कर सकते हो बर्तनों को साफ करने पे। तो देखिए मैंने ये तांबे का कलश लिया है और देखिए हमारे पास पीतल के भी बर्तन होते हैं, पूजा हम करते हैं तो ये यूज़ करते हैं इस तरह के बर्तनों को, तो ये काले हो जाते हैं और फिर इन्हें साफ़ करना बहुत ज़्यादा मुश्किल होता है। तो आप देखिए इस तरह से ये बची हुई नींबू के जो छिलके होते हैं ना, इसे बहुत ही बढ़िया से बर्तनों को साफ़ कर सकते हो। तो मैं आपको देखिए करके भी दिखा रही हूँ। यहाँ मैंने तांबे का कलश लिया है, आप चाहे तो चांदी का जो कलश होता है उसको भी साफ़ कर सकते हो। हम पूजा घर में छोटे छोटे बर्तन रखते हैं पीतल के और चांदी के, तो वो ख़राब हो जाते हैं, दूसरे दिन हमें साफ़ करना पड़ता है और बहुत ही टाइम लगता है उसे साफ़ करने के लिए। तो आज मैं देखिए बहुत ही बढ़िया आपको तरीका बताने वाली हूँ। आप क्या है कि इस तरह के जो छिलके होते हैं इससे आसानी से आप साफ़ कर सकते हो। देखिए कितना बढ़िया से ये साफ़ हो रहा है। और फ्रेंड्स इस तरह के देखिए जो बर्तन होते हैं हमें बहुत ही ज़्यादा मुश्किल लगता है इनको साफ़ करना। तो हम क्या करते हैं, बहुत दिन हो जाते हैं फिर भी इनको साफ़ नहीं करते हैं और ये बहुत ही ख़राब लगते हैं। फिर मंदिर जाते हैं पूजा के लिए तो ये इस तरह के कलश देखने में ख़राब लगते हैं। तो आप देखिए ये जो नींबू के छिलके हैं इनको आप मिक्सी में ग्राइंडर करके रख लीजिए और थोड़ा सा उसमें साबुन डाल के किसी भी बॉक्स में डाल के रख दीजिए और आप आसानी से देखिए फटाफट से इस बर्तनों को साफ़ कर सकते हो। तो बहुत ही बढ़िया तरीका है बर्तन साफ़ करने का। और यहाँ पे देखिए मैंने इस कलश को धो लिया है और अब आप देख सकते हो कितना बढ़िया से देखिए ये साफ़ हुआ है। तो फ्रेंड्स अगर आपको ये पसंद आया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्त और परिवार के साथ ज़रूर से शेयर कर दें ताकि उन्हें भी ये वीडियो काम आए। तो देखिए अभी के टाइम में देखिए हम सावन के महीने में पूजा पाठ भी करते हैं, तो हम अपने घर से एक लोटा पानी का भर के लेके जाते हैं। तो अगर ये लोटा ख़राब दिखेगा तो देखने में कितना ख़राब लगेगा। तो फ्रेंड्स इन नींबू के छिलकों से आप हर रोज़ इसको बहुत ही इजी तरीके से साफ़ कर सकते हो। तो है ना बहुत ही बढ़िया सा तरीका, ज़रूर इसको ट्राई करिएगा। अगला मेरा यूजफुल टिप्स है देखिए गद्दे को लेकर। क्या होता है कि गद्दा देखिए गंदा हो जाता है और उसको हम नहीं धो सकते। तो आज मैं आपको बहुत ही बढ़िया तरीका बताने वाली हूँ। सबसे पहले यहाँ पर मेरा ये टिप्स होगा कि देखिए जब भी हम गद्दे को लगाते हैं बेडशीट ऊपर तो हम क्या करते हैं, सिंगल बेडशीट लगाते हैं और इतना बड़े गद्दे को हम कोई भी इसका कवर नहीं सिल पाते हैं और किसी को सिलाई आती है, किसी को नहीं आती है। तो मैं क्या करती हूँ, देखिए दो बेडशीट इसके ऊपर लगाती हूँ। एक जो पुरानी बेडशीट हो जाती है, थोड़ी बहुत फट जाती है या फिर कलर फेड हो जाता है तो मैं उसको लगा लेती हूँ नीचे की साइड में, फिर जो नया बढ़िया वाला बेडशीट होता है वो मैं ऊपर लगा लेती हूँ। तो आप देख सकते हो, देखिए गद्दा कितना साफ सुथरा है, बिल्कुल भी मेला नहीं है और ये 10-15 साल पहले का गद्दा है, बिल्कुल भी खराब नहीं हुआ है। तो ये देखिए मेरा गद्दा रुई का है और आप देख सकते हो कितना बढ़िया है। तो मैं इसको आपको आज साफ करके दिखाने वाली हूँ किस तरह से हम साफ कर सकते हैं। तो देखिए इसके लिए हम एक लेंगे छलनी। तो जो हम दूध छानते हैं, चाय छानते हैं, वही आपको यहाँ पे छलनी यूज़ करना है। और इसके लिए देखिए हम लेंगे बेकिंग पाउडर। तो बेकिंग पाउडर आप चाहे तो डेट ऑफ हुआ है वो ले सकते हो, या फिर आप जो हर बार यूज़ करते हो बढ़िया वाला है तो उसको भी आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हो। तो फ्रेंड्स क्या होता है कि गद्दे को देखिए इतना भारी भारी को हम ना तो साफ कर सकते हैं ना धो सकते हैं और इसमें बदबू सी आने लगती है, चाहे ये कितना भी साफ सुथरा लगे लेकिन अंदर से इसमें बहुत सी ऐसी गंध फील होती है। तो आपको क्या करना है कि इसकी जो स्मेल होती है वो चली जाती है और बहुत ही बढ़िया से ये साफ भी हो जाता है। तो इसके लिए आपको देखिए छलनी में बेकिंग पाउडर डाल लेना है और इस तरह से आपको देखिए छलनी से करना है। तो देखिए ये छलनी से आसानी से पूरी तरह से फैल जाता है और थोड़ा बहुत देखिए मैं हाथ से आपको करके दिखाती हूँ तो ये अच्छे से नहीं फैल रहा है। तो इसलिए आप ये छलनी का ही यूज़ करना है, तभी ये अच्छे से पूरे में गद्दे को लगेगा। तो यहाँ देखिए आप इस तरह से छलनी से लगाइएगा। तो मैं पूरे गद्दे पे ये लगा लेती हूँ। तो मैं देखिए यहाँ पे आपको करके दिखा रही हूँ, आप इस तरह से पूरे गद्दे को साफ कर सकते हो और एक साथ नहीं तो थोड़ा-थोड़ा करके हम इसको साफ कर सकते हो। मेरा ये गद्दा बहुत ही बड़ा है इसलिए मैं आपको थोड़ा बहुत ही साफ करके दिखा रही हूँ। तो यहाँ देखिए पहले हमें पूरे में ये बेकिंग पाउडर डाल देना है और डालने के बाद आधे घंटे तक आपको ऐसे ही इसको छोड़ देना है। और देखिए इससे ये होगा कि जो भी हमने ये बेकिंग पाउडर डाला है वो गद्दे के अंदर जो भी बदबू है वो सारी अब्जॉर्ब कर लेगी और अच्छे से ये क्लीन हो जाएगा। तो बहुत ही बढ़िया तरीका है फ्रेंड्स। और अब देखिए मैंने इस पे पूरे में ये डाल दिया है और डालने के बाद अब हम इसको साफ करेंगे। तो साफ किससे करना है वो भी आपको एंड तक देखना है, नहीं तो आपको रिजल्ट अच्छे से नहीं मिलेगा।
अब हम इसको साफ करेंगे इस वाली प्लेट से। तो देखिए ये मैंने प्लेन प्लेट लिए है क्योंकि हर किसी के पास जो कुंटे वाला प्लेट होता है वो नहीं होता है। तो यहाँ देखिए हम ये प्लेट लेंगे और इसके लिए हम लेंगे एक रुमाल। तो मैंने यहाँ पे रुमाल लिया है वाइट। आप जब भी साफ करें तो कोई भी कपड़ा ले सकते हो, कॉटन का पुराना टी शर्ट भी ले सकते हो, कुछ भी यहाँ पे ले सकते हो, लेकिन मैंने आपको दिखाने के लिए कि किस तरह से हम इसको साफ कर सकते हैं, कितना जो गंदगी है वो छूटती है, तो इसीलिए मैंने यहाँ पे वाइट रुमाल लिया है। अब करना क्या है कि देखिए जो इस तरह का ये प्लेट होता है इसको देखिए ऊपर पकड़ने के लिए कुछ होता नहीं है, तो इसीलिए मैंने यहाँ पे आपको दिखाया है प्लेन प्लेट प्लेट। तो देखिए अब मैं क्या करूँगी, ये जो कपड़ा लिया है रुमाल मैंने, इसको हम गीला करेंगे और ज़्यादा हम गीला नहीं करेंगे, थोड़ा बहुत गीला करके अच्छे से इसको निचोड़ लेंगे। जो भी एक्स्ट्रा पानी होगा वो सारा आपको निकाल लेना है। निकालने के बाद अब हमें इस रुमाल को देखिए इस तरह से रखना है। रखने के बाद प्लेट को आपको उल्टा रखना है, देखिए इस तरह से रखने के बाद जो भी इसके कॉर्नर है आपको इस तरह ऊपर की साइड में देखिए एक जगह पे करके इसको अच्छे से पकड़ लेना है, ताकि क्या है कि पकड़ने के लिए स्टैंड भी हो जाए और अच्छे से ये फिट हो जाए। तो अभी आप देख रहे हो कितना साफ सुथरा देखिए रुमाल है और अब हम इसको साफ करके दिखाते हैं। तो जो भी इसकी गंदगी होगी वो आपको पता चलेगी कि कितना ये गंदा इसमें लगा हुआ है और कितना अच्छे से छूट जाता है। तो चलिए मैं इसको साफ करती हूँ। फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आ रही है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइए कि आपको आज की ये वीडियो कैसी लग रही है। तो देखिए पूरे गद्दे को हमने अच्छे से इसको इससे साफ कर लिया है और आप देख पा रहे हो कितना बढ़िया से देखिए अब ये साफ हो चुका है। तो फ्रेंड्स ये जो बेकिंग पाउडर है ये क्या होता है कि जो भी बेड स्मेल होती है वो सारे को निकाल लेती है। अब मैं देखिए इसको निकाल के आपको दिखाती हूँ, तभी आपको पता चलेगा कि ये कितना मेला हुआ देखिए दिख रहा है आपको। देखिए कितना जो भी मेला है वो सारा देखिए सर्कल टाइप में दिख रहा है और साइड में जो हमने पकड़ा था वहाँ पे देखिए अच्छे से साफ है। तो आप देख पा रहे हो देखिए इस तरह से आप गद्दे को साफ कर सकते हो। यहाँ मैं गद्दे को आपको साफ करके दिखाई हूँ, आप चाहे तो सोफे को साफ कर सकते हो, बड़ी रजाई को भी इस तरह से साफ कर सकते हो। तो फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।